आज हम चने की बहुत अच्छी और नई रेसिपी लेकर आए हैं। आपने छोले बनाकर बहुत बार खाए होंगे। तो छोले वाले चने जो काबुली वाले बड़े वाले चने आते हैं, वही चना मैंने यूज किया है इसमें। तो आपने जो है कभी इस तरीके से बनाया नहीं होगा। एकदम सुपर डिलीशियस रेसिपी है, जो कि खाने में बहुत ही अमेजिंग लगता है और बनाने में बहुत कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। बहुत ही डिफरेंट रेसिपी है, एकदम माइंड ब्लोइंग रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर 1 कप kabuli chana, जिसे मैंने ओवरनाइट के लिए भिगा कर इसे रख दिया था। ये बहुत अच्छी तरीके से गल चुका है, एकदम फूल गया है। तो जो है मैंने इसको धो कर इसका पानी निकाल दिया है और एक बाउल में अच्छी तरीके से साफ़ करके ले लिया है। अगर आपको जल्दी है तो एकदम गर्म पानी, मतलब बॉईल होते होता हुआ पानी इसमें डाल दीजिए, तो चार घंटे में, तीन से चार घंटे में अच्छी तरीके से फूल जाता है। और अगर ज़रूरी नहीं है तो आप ओवरनाइट के लिए ही भिगाइएगा, क्योंकि चना बहुत हार्ड होते हैं, बहुत कड़े होते हैं, इनको गलने में थोड़े टाइम लगते हैं। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस करने। तो मैंने गैस पर रखा है एक कुकर। कुकर लेंगे यहाँ पर और चनों को हम डाल देते हैं कुकर में। इसमें हम 1 कप चना लिए थे जब, तो इसमें हम डालेंगे 2 कप पानी। तो जो है अब इसके अंदर हम जो है डाल देते हैं 1 badi ilayachi, थोड़े से गरम मसाले का यूज करूँगी, और 2 chhoti ilayachi, 3 यहाँ पर long लिया है मैंने, 1 इंच dalchini ka tukra. अब यहाँ पर मैंने लिया है 2 tej patta और स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। अब इनको हम जो है लिड लगाकर इन्हें बॉईल करने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा घी डाल दिया है, आप घी या oil ले सकते हैं। तो एक सीटी में हाई फ्लेम में लगा लूँगी। इसके बाद 10 मिनट के लिए फ्लेम को हाफ करके छोड़ दूँगी। और यहाँ पर देखिए प्रेशर कुकर का प्रेशर निकल गया है, हमारे चने अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो जो है बहुत ज़्यादा चनों को नहीं पकाना था, बस 2 विसल आने तक मैंने इसे पका लिया है। अब इनको हम निकाल लेते हैं, इनका पानी और चना अलग-अलग कर देते हैं। तो इस तरीके से छलनी में निकालेंगे तो एकदम साफ़ सुथरा पानी अंदर चला जाता है।
और ये चने देखिए एकदम से हमने इसको पकाया नहीं है, फूटने नहीं चाहिए, मतलब चने टूटने नहीं चाहिए। और जो है अब इनको हम रख लेते हैं साइड में। तो जो इनका पानी बचा हुआ है उन्हें आप आगे यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप पूड़ी या पराठों के लिए आटा लगा सकते हैं। तो यहाँ पर पानी जो है बहुत अच्छे से देखिए साफ क्लीन निकला है एकदम। अब इन्हें साइड रखते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है दो प्याज, एक टमाटर, दो हरी मिर्च। तो मिर्च में हम इस तरीके से चाकू से काट लेते हैं बीच से, और चाहे तो आप बारीक ही काटिएगा, लेकिन जो है हम बना रहे हैं चने का पुलाव, तो जो है हरी मिर्च को इस तरीके से लंबे पीस में ही काट कर डालिएगा तो थोड़ा खाने में अच्छा लगता है, टेस्ट अच्छा आएगा। तो यहाँ पर एकदम बारीक प्याज काटना है। प्याज को एकदम बारीक बारीक देखिए मैंने चॉप कर लिया है। मोटी प्याज बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, इस तरीके से खुल के जिससे आ जाए पतले पतले एकदम पीस मैंने काट के तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पर मैंने जो टमाटर लिया था इन्हें भी बड़े और मोटे पीस में काटेंगे ताकि पुलाव में दिखे टमाटर और खाने में भी अच्छे लगे, देखने में भी अच्छे लगे। तो यहाँ पर मैंने सबको रेडी कर लिया है। अब वापस से रखेंगे एक पैन। पैन के अंदर हम जो है तीन चम्मच यहाँ पर oil डाल देते हैं। आप चाहें तो इसे बटर में बनाइए या फिर घी में बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच सौंफ डाल दिया है, एक तेज पत्ता, एक chhoti ilayachi, दो long और एक इंच dalchini ka tukra मैंने डाला है। और यहाँ पर डालेंगे सात आठ लहसुन की कलियाँ। जैसे ये लहसुन थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे इसके बाद हम डाल देते हैं बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को काटिएगा जब तो लंबे पीस में ही काटिएगा, एकदम छोटे पीस में नहीं काटना है। तो यहाँ पर हमारा जो प्याज है देखिए हल्का ब्राउन हो गया है। तो इसमें हम कटे हुए टमाटर और हरी मिर्च को डाल देते हैं। और ध्यान रहे स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। नमक का यूज मैंने चने में भी किया था, तो इस बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने लिया है दही, दो चम्मच मैंने दही इसमें यूज करना है हमें। अगर आप पुलाव ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो आप दही का यूज और भी कर सकते हैं। अब थोड़ा सा इसमें हाफ टी स्पून डाल देते हैं गरम मसाला और कटा हुआ बारीक कटा हुआ पुदीना और बारीक कटी हुई हरा धनिया डाल देते हैं। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इन्हें हम भून लेते हैं थोड़ा सा, जैसे टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे तो इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं दो कप पानी। मैंने एक कप चावल का यूज किया है तो यहाँ पर दो कप पानी डाल रहे हैं। चावलों को मैंने धोकर पंद्रह मिनट के लिए पानी के अंदर भिगा कर छोड़ दिया था और ये बासमती बड़े वाले लंबे वाले चावल हैं। तो मैं पुलाव बना रही हूँ। इस तरीके से मिक्स करके इसे लिड लगा देते हैं और पाँच मिनट के बाद देखेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही है अभी हमारा। तो यहाँ पर पानी जो है देखिए थोड़ा सा सूख गया है और इसे हल्के हाथों से हम थोड़ा सा चलाएंगे, ज़्यादा नहीं मिक्स करेंगे, नहीं तो ये चावल टूटने लगते हैं। तो बस इतना ही उलट पलट करना था। तो अब इन्हें हम जो है वापस से इनके अंदर जो मैंने चने को बॉईल करके रखा था अब इस स्टेज पर डाल देते हैं। और मसाले जो इनके अंदर मैंने डाले थे चनों के अंदर, इनको भी इसी के अंदर डालेंगे, निकालेंगे नहीं हम। तो इन्हें थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अब हम इनको ढक देते हैं सिल्वर फॉइल से। आप अगर भगोने में बना रहे हैं तो ये फॉइल जो है बहुत अच्छे से लग जाती है। मैं पैन में बना रही हूँ, कढ़ाई में, तो थोड़ा सा इसको जो है टाइटली लगाना पड़ेगा और ऊपर से लिड लगा के अब हम इसको पकने देते हैं। इसका फ्लेम एकदम, गैस का फ्लेम एकदम लो करके छोड़ेंगे और पाँच मिनट के बाद देखेंगे तो यहाँ पर पुलाव देखिए हमारे एकदम अच्छी तरीके से पक गए हैं। मतलब चावल जो है खिले खिले हो गए हैं, एकदम चिपके से नहीं है। तो ये देखिए, आप चाहें तो इन्हें भगोने में बनाइए या फिर कुकर में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डालकर, आपको जिसमें इजी लगे पुलाव बनाने में उस बर्तन में बनाइएगा, थोड़ा भारी तले का बर्तन लीजिएगा। तो आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। हमारा चने का पुलाव एकदम बनके रेडी हो गया है। आप इन्हें सर्व कीजिए। बहुत ही मज़ेदार की रेसिपी मैंने बनाया है, तो इसे ट्राई करना तो एक बार बनता है फ्रेंड्स। बनाइएगा, खाइएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आज की रेसिपी हमारी कैसी लगी। तो है ना एकदम यूनिक, एकदम मज़ेदार की रेसिपी। कोई मेहमान आए तो इसे घर पे ज़रूर बनाइएगा, बहुत पसंद आती है। मिलते हैं एक और नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।